Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपके अपने चैनल में फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट, आपके लिए एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव जानकारी हम आपके लिए, लिए बताने जा रहे हैं इस वीडियो में, जो आपके लिए एग्जाम के लिए, जो कि आपके एग्जाम कैंसिल हो गए हैं, जो सितंबर में होने थे, जो आपको जनवरी में शिफ्ट कर दिया गया। तो जो भी न्यू एडमिशन लेंगे उनका भी एग्जाम जनवरी में होगा। जो ओल्ड स्टूडेंट थे हमारे जुलाई और सितंबर वाले, उन सभी का एग्जाम जो है फिर से जनवरी 2021 में शिफ्ट कर दिया गया। ठीक है, तो काफ़ी लोगों के मन में डाउट है कि वो आर आर फोर वाले से होंगे, यानी फोर्थ रिवीजन से होंगे या फिफ्थ रिवीजन से होंगे, तो वो अभी डाउट आपके क्लियर कर देंगे। ठीक है, और आपको एक, एक अच्छी जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में, जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल देगी। ठीक है, तो कंटिन्यू बने रहें, पूरी वीडियो देखिए, अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दें और शेयर कर दें, और कोई डाउट हो तो आप व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, डेट आपने देख चुके हैं, कल की वीडियो में आपको मिल गई होंगी। ठीक है, तो आपका जो एग्जाम है वो जनवरी में शिफ्ट हो गया। अब दूसरी चीज़ आपको बता दें, आपका जो एडमिशन है वो अभी चल रहा है कंटिन्यू, तो आप जाके एडमिशन ले सकते हैं। लास्ट डेट है ओ ए बी सी लेवल की 30 सितंबर, और री Registration जिनका एक्सपायर हो रहा है, काफ़ी लोगों का एक्सपायर हो चुका है जुलाई में ही, और काफ़ी लोगों का एक्सपायर होगा 2021 जनवरी में। तो जिन लोगों का एक्सपायर होगा वो तो अभी टाइम है, या जनवरी तक आप एग्जाम दे सकते हैं, और जिनका एक्सपायर हो चुका है वो जाके अपना री Registration भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक्टिवेट है लिंक, और जिनको ओ से ए लेवल में ट्रांसफ़र करना है वो भी इस समय कर सकते हैं। सारे अभी आपके फॉर्म एक्टिवेट हैं। सिर्फ अभी आप एक काम नहीं कर सकते, कौन सा, जो कि एग्जाम लॉक है, क्योंकि एग्जाम लॉक की डेट अभी ओपन नहीं हुई है। तो मान के चलें 30 सितंबर आपकी यहाँ पे जो डेट दी गई है, अगर इसके बाद डेट नहीं बढ़ती है न्यू एडमिशन की, तो आप मान के चलें अक्टूबर में या फिर नवंबर में आपको जो है पेपर लॉक करने की डेट मिल जाएगी। जहाँ तक मेरा अनुमान है 10 नवंबर तक आपको डेट मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ तक आपको पेपर लॉक करने की डेट मिलेगी। और दूसरी डाउट है जो मैं आपको बता दूं आपके मन में कि क्या जो पेपर लॉक कर चुके हैं उनको भी डेट मिल, मिलेगी लॉक करने के लिए, तो मे बी जहां तक चांस है वो आपको मिलेगी। यानी कि आपने अगर पहले एक पेपर या दो पेपर लॉक किए हैं, चाहे वो आर फोर के हों चाहे वो आर फाइव के हों, तो हो सकता है आपके जो बचे हुए पेपर हैं उनको, उनको भी आपको लॉक करने का मौका दिया जाए। तो अगर मौका दिया जाता है तो इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि अभी आपका चल रहा है सितंबर, ठीक है, आपके पास कितना टाइम है, सितंबर पूरा है, अक्टूबर पूरा है, नवंबर पूरा है आपके पास, और आपके पास दिसंबर भी पूरा है। ठीक है, अगर आपने अभी तक तैयारी नहीं कर पाई है तो आपको फिर से 4 महीने का टाइम भरपूर यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, जनवरी में एग्जाम होगा तो जनवरी में वही मान के चलते हैं 10 तारीख के बाद ही आपका डेट रखी जाएगी, तो आपको इधर भी 2 वीक का टाइम मिल जाएगा। ठीक है, तो आपके पास 4 महीने का पूरा पूरा समय है आपके पास। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर पेपर लॉक जब ओपन होगा तो उस समय आपने जितने पेपर लॉक किए हैं तो आप सारे पेपर लॉक कर दें, जिससे कि आपको बेनिफिट क्या मिलेगा, आपका एक ही बार में मानिए कि सिक्स मंथ के अंदर आपका o level, वैसे भी ऑलरेडी एक साल हो ही चुका है, आपने फॉर्म भरा था, बहुत लोगों ने जनवरी में भरा होगा, बहुत लोगों ने जुलाई में भरा होगा, तो पूरा अगर देखा जाए तो एक साल पूरा आपका कंटिन्यू हो गया। तो अब अगर आप इसको और डिले करेंगे तो आपका फिर ये शिफ्ट हो जाएगा कब, जुलाई 2021 में, तो आपका करीबन डेढ़ साल हो जाएगा, यानी कि एक साल छः महीना आपका हो जाएगा, ठीक है। तो उससे अच्छा है कि आपके पास चार महीने का और टाइम मिल गया है, तो जितना अभी मान लीजिए आपने एक या दो पेपर लॉक किए थे, तो अगर आपको अभी फिर से लॉक करने का मौका मिलता है तो तीसरा और चौथा भी आप पेपर लॉक कर दें, ठीक है। सिलेबस की अगर देखें तो मैं अभी आपको सिलेबस दिखा दे रहा हूँ, कौन सा सिलेबस में आपको कौन सा लॉक करना है वो मैं अभी आपको समझा दे रहा हूँ, बिल्कुल भी आप बेफिक्र रहें। और सभी की class, video class, PDF note, guess paper सब कुछ ऑलरेडी बना दिए जा चुके थे, बच्चे परचेज भी कर चुके थे। जो परचेस कर चुके हैं अपने पास रखें, उनको दोबारा परचेस करने की जरूरत नहीं है, वो आपका लाइफ टाइम चलेगा। जिन्होंने परचेज नहीं किया है और क्लास नहीं ज्वाइन की तो वो ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आपको बता दे रहा हूँ, तो जो आर फाइव वाले बच्चे हैं जिन्होंने अभी एक एक पेपर लॉक किए हुए हैं, मान लीजिए उन्होंने एम वन का लॉक किया, काफ़ी लोगों ने एम वन एम टू का लॉक किए हैं, तो आप जाके एम थ्री और एम फोर को भी लॉक कर दें, क्योंकि पास आपके पास चार महीने का समय आपको और मिल रहा है, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा और आपका एक ही बार में कंप्लीट होगा, क्योंकि ऑलरेडी आपका एक साल तो हो गया है, कोरोना वायरस के चक्कर में आपका एक साल तो ऑलरेडी चला गया, ठीक है। तो वैकेंसी भी आपको इस साल कोई देखने को नहीं मिली है, तो आप अगर लॉक कर देंगे तो आपका जनवरी में ही सारे पेपर अगर होते हैं तो आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। प्रैक्टिकल आप भले ना लॉक करें, प्रैक्टिकल आप जुलाई में दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर करना चाहें तो प्रैक्टिकल भी कर दें। उसके लिए भी हमारे पास भी देखिए टाइम मिल गया, आपको भी टाइम मिल गया, तो हम भी अब और अच्छा आपको वीडियो क्लासेस प्रोवाइड करा देंगे, नोट्स प्रोवाइड करा देंगे, गेस्ट पेपर बना देंगे और प्रैक्टिकल की भी क्लासेस आपको प्रोवाइड करा दी जाएंगी, ठीक है। तो आप आपके पास भी टाइम है, हमारे पास भी टाइम है, दोनों लोग साथ साथ करेंगे तो आपका भी भला हो जाएगा, ठीक है। तो ये है न्यू स्टूडेंट वाले, ओल्ड वाले जो स्टूडेंट है वो अपना ओल्ड वाला लॉक कर दें, और a level को भी मैं साथ में लेके चलूँगा इस बार। अभी आपकी सितंबर से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, तो आप बेफिक्र रहें। आपको जो भी क्लासेस चल रही थी उनको मैंने अभी रोक दिया था, इसी कारण से रोक दिया क्योंकि मुझको डाउट हो गया था बहुत पहले ही जून में कि आपकी जो है डेट वो क्लियर नहीं हो पाएगी, तो इसीलिए अभी मैंने आपको दो क्लासेस स्टार्ट की थी, कंप्यूटर सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन की और system analysis design and testing की, ठीक है। तो इसकी अभी एक क्लास हुई थी और इसकी करीबन नौ से दस क्लासेस आपकी हो गई थी, तो अब इनको हम कंटिन्यू कर देंगे। जो मैं आपको एक डेट दे दूंगा, सितंबर में ही मैं आपको स्टार्ट कर दूंगा, अभी मैं थोड़ा बिजी हूँ और इसी में आपको स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो आप कंटिन्यू बने रहें, आपको दोनों ही क्लास में इसमें जो कि आपकी मैंने बोर्डिंग जो ली है उसके अनुसार नहीं कि पाइथन की क्लास और काफ़ी लोगों ने कहा है और पाइथन की क्लास हमारी बची थी और आईओटी के जो चैप्टर बचे हुए तो उनको मैं कंप्लीट करूँगा। फिर से इनका रिवीजन स्टार्ट करूँगा नया सिरे से और पूरा फुल कोर्स आपको प्रोवाइड करूँगा कंप्लीट वीडियो यानी कि एक से दो आवर की कंप्लीट वीडियो या या तीन से चार आवर का पूरा एक कोर्स चार आवर का कोशिश करूँगा, चार से पाँच घंटे का एक कंप्लीट कोर्स आपको प्रोवाइड करूँ पाइथन का, जिसको आप परचेस करके आराम से तैयारी कर सकते हो। उसमें सारे पॉइंट आपको सिलेबस के अनुसार मैं कवर कर दूँगा, ठीक है? तो ए लेवल के जो बच्चे हैं वो ना सारे पेपर लॉक करें। उन्होंने अगर एक पेपर लॉक किया, मान लीजिए उन्होंने अभी एक सिक्स लॉक किया तो आप ए एट लॉक कर सकते हैं, जो कि ईजी पड़ेगा। ए लेवल वाले बच्चे अगर एक पेपर लॉक किए हैं तो वो दो या तीन पेपर लॉक कर सकते हैं, उनके पास भी भरपूर समय है, उनको भी मैं नोट प्रोवाइड करा दूँगा और वीडियो क्लास भी मिल जाएगी, ठीक है। और जो o level के बच्चे हमारे हैं आर फाइव वाले, वो लोग सारे पेपर लॉक कर दें ज़रूर, अगर देना चाहते हैं। मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ, आपकी मर्जी है, अगर आप कर सकते हैं तो आप बिल्कुल लॉक करें, आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। क्योंकि हमारे पास देखिए सारे की क्लासेस अवेलेबल हैं, सारे के पीडीएफ नोट्स अवेलेबल है हिंदी इंग्लिश में, आपको मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ और बच्चे परचेज भी कर चुके हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये हमारे पास ओल्ड सिलेबस है, ये हमारे पास आर फाइव का सिलेबस है, ठीक है। तो सारे नोट्स अवेलेबल हैं, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। आईओटी के नोट्स कोई प्रोवाइड नहीं कराता है, मैं आपको आईओटी के नोट्स पूरा सिलेबस के अनुसार आपको करीबन देखिए तीन सौ पेज की पूरी पीडीएफ है कंप्लीट, इसमें आपको आईओटी का सिलेबस मिल जाएगा हिंदी में, वेब डिजाइनिंग का, जो भी आप चाहेंगे वो सब आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो कंप्लीट कोर्स हमारे पास अवेलेबल है, बेफिक्र रहें। गेस पेपर भी देखिए हमने सब बना दिए थे आपके, ये आपके हमेशा काम आएंगे, इसमें कोई बड़ा चेंजमेंट आपको नहीं करना है, ठीक है। तो और जो आर फाइव वाले, आर फोर वाले स्टूडेंट हैं ओल्ड सिलेबस वाले, उन्होंने उनके तो लगभग लगभग किसी ना किसी के तीन, किसी ना किसी के दो पेपर कंप्लीट हो गए होंगे, उनके बेचारों के एक एक पेपर बचे थे, तो वो आप अपना जनवरी में दे सकते हैं, आपको और टाइम मिल गया तैयारी करने का। तो आर फोर वाले को तो पेपर लॉक हो गए होंगे उनको, और, और उनके जो आर फोर वाले हैं उनके जो प्रोजेक्ट बचे हुए हैं, जिनके दो या तीन पेपर क्लियर हो गए और जिनको प्रोजेक्ट सबमिट कराना है, तो अपना प्रोजेक्ट सबमिट अब आप करवा सकते हैं, जो भी आर फोर वाले स्टूडेंट हैं और जिनके दो पेपर कम से कम क्लियर हैं, वो मुझको मैसेज करें व्हाट्सएप पे, हम आपका प्रोजेक्ट जो है सबमिट करा देंगे। नाइन हंड्रेड रुपये हमने फीस रखी है, इसमें आपका प्रोजेक्ट, नीलट की फीस और सबमिशन और गाइडर सब कुछ हमारा इंक्लूड रहेगा आपको। और देखिए इस बार थोड़ा डिले हो रहा है प्रोजेक्ट का, मैं बता दूं तो नीलट की तरफ से पहले हमारे पास जो प्रोजेक्ट सबमिट हुए थे वो तीन दिन चार दिन में भी सबमिट हो जा रहे थे, अब लेकिन तीस दिन भी हो जा रहा है, पैंतीस दिन हो जा रहा है और किसी किसी का तो साठ दिन भी हो जा रहा है, तब जाके वो अप्रूवल हो रहा है। तो डिले वहीं से हो रहा है, लेकिन हो जाएगा दोबारा से दोबारा से आप भेज दें, क्योंकि एक दिन मैंने ऑल इंडिया से तमाम लोग ईमेल भेजते हैं, फिर उसको ईमेल को उनको प्रिंट करते हैं, वेरीफाई करते हैं पेमेंट को, उसके बाद आपके पोर्टल पर चढ़ाते हैं, तो कभी कभार नहीं देख पाता है एग्जामिनर, जो भी दिक्कत होती है वो एक फॉल्ट है, ठीक है।
तो इतनी आपको समझ में आ गई कि मेरा कहने का मकसद यही है कि आप पेपर अपने सारे लॉक कर दें तो आपको बेनिफिट मिलेगा, आपका एक ही बार में कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी आपका डिले हो चुका है। बाकी ओल्ड सिलेबस वाले जो बच्चे हैं उनका तो पेपर आपका ऑलरेडी एक या दो बचे होंगे, तो आपको लॉक दोबारा करने को मौका मिलेगा नहीं क्योंकि आपका ऑलरेडी है। और दूसरा चीज़, आपको एक बार और चांस मिल गया है यहाँ पर, जैसा कि अगर आप देखें जाके, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए अगर नोटिफिकेशन अगर आप देखते हैं ओ ए बी सी लेवल की, तो आपको एक बार चांस और मिल गया, यानी कि जुलाई तक आप फिर से जो आर फोर वाला सिलेबस है उसको भी दे सकते हैं, ठीक है। जो जो ओल्ड स्टूडेंट है, मान लीजिए जनवरी में पास नहीं हो पाते हैं, तो वो जुलाई में फिर से आप दे सकते हैं आर फोर सिलेबस है, ठीक है। तो मान लीजिए अगर आपने c language का पेपर लॉक किया है या आई सी टी का लॉक किया है जनवरी के एग्जाम के लिए, और मान लीजिए आप फिर से इसमें फेल हो जाते हैं, तो आप फिर से जुलाई में इन दोनों को दे सकते हैं। अगर नहीं देना चाहते हैं तो आप फिर इसमें पाइथन को ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। और जो न्यू वाले हैं उनका तो पाइथन आएगा ही आएगा, आईओटी आएगा ही आएगा, उनको आर फोर से कोई मतलब नहीं। जो अभी भी नया एडमिशन लेंगे तीस सितंबर की जिनकी डेट है, उन सभी का जो सिलेबस है वो यही वाला सिलेबस है, ठीक है। तो इसके लिए बेफिक्र है। इनका प्रोजेक्ट कब हम सबमिट करवाएंगे, जब आपके दो पेपर क्लियर हो जाएंगे तो हम आपका प्रोजेक्ट सबमिट करवा देंगे, ठीक है। ये तो अलग चीज़ हो गई। अब मैं बता दूं, काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि सर फॉर्म कैसे फिलअप करना है, तो एक बार फिर से मैं आपको हाईलाइट कर दे रहा हूँ प्रोसेस जो है फटाफट। तो देखिए ऐसे डायरेक्ट आपको अप्लाई करना है, घर बैठे आपको एग्जाम देना है। दो तरह से एग्जाम होता है, एक डिस्टेंस मोड होता है जो कि डायरेक्ट जिसको बोलते हैं, घर बैठे आप कर सकते हैं, इसका नोट्स आप हमसे परचेस करके तैयारी कर सकते हैं। एक दूसरा आपका होता है इंस्टीट्यूट से, इंस्टीट्यूट और डायरेक्ट में कोई ज़्यादा अंतर नहीं। अगर इंस्टीट्यूट आपका बेस्ट है, आपको क्लासेस नोट्स प्रोवाइड कराता है तो आप वहाँ से जाके करें, कोई दिक्कत नहीं है। आपको प्रॉपर गाइडेंस मिले तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन तमाम इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जो खाली पैसा ही लेते हैं और कोई भी नोट्स प्रोवाइड नहीं करता। हमारे पास अभी बच्चे पढ़े हुए हैं, हार्डवेयर के बच्चे भी हमारे पास हैं, मल्टीमीडिया के बच्चे हैं, उन्होंने बीस बीस हज़ार रुपये पेमेंट की हुई है इंस्टीट्यूट में और उनको ना नोट्स मिली ना उनको एग्जाम की कोई नोटिफिकेशन है। वो बेचारे हमारे पास मैसेज कर रहे हैं सर हमें सिलेबस दे दें, हमें नोट्स दे दें। तो देख रहे हैं जो भी होगा अरेंज किया जाएगा उनके लिए। तो ऐसे ना भटके आप, इसीलिए मैं कह रहा हूँ सबसे पहले आप जाएँ ऐसे डायरेक्ट अप्लाई करें और अप्लाई now पे लिंक क्लिक करें, o level पे क्लिक करें, ठीक है। और इस पर क्लिक करें, मोबाइल से भी आप भर सकते हैं, आपके पास थोड़ा इंटरनेट होना चाहिए। फिर आप चाहे गांव में रहते हो चाहे शहर में रहते हो भर सकते हैं। फीस कितनी लगी मैं अभी आपको पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा। तो देखिए एक बार Registration होता है जिसकी फीस है पाँच सौ रुपये। मान लीजिए अभी आप जुलाई में कराते हैं Registration, जुलाई है अभी जो आप कराते हैं जनवरी एग्जाम के लिए, अभी आपका जो Registration चल रहा है तीस सितंबर लास्ट डेट है जिसकी, तो ये आपका पाँच साल वैलिड रहेगा, ठीक है। दो हज़ार अभी चल रहा है बीस, यानी कि दो हज़ार पच्चीस तक आपका ये आपका वैलिड रहेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको सिर्फ एक ही बार पाँच सौ रुपये पेमेंट करनी है। और पेपर कितने होते हैं आपके, चार पेपर होंगे आर फाइव के अनुसार, एक प्रैक्टिकल होगा, एक प्रोजेक्ट होगा, ठीक है। तो ये चार पेपर का आपकी फीस कितनी लगती है, सात सौ पचास इंटू चार आप कर लें, और एक प्रैक्टिकल का आपकी फ़ीस कितनी लगती है, पाँच सौ पचास रुपये करीब आपकी लगती है। और प्रोजेक्ट अगर आप खुद से सबमिट करेंगे तो आपको सिर्फ सौ रुपये चार्ज देना पड़ेगा नीलेट का। अगर आप हमारे थ्रू कराएंगे तो आपको एट हंड्रेड या नाइन हंड्रेड रुपये आपको पे करना पड़ सकता है, ठीक है। तो जो भी होगा कंडीशन के अनुसार हम लोग देख लेंगे। तो ये आपकी फीस लगेगी, ये मान के चलें। और नोट्स वगैरह परचेज करेंगे तो आपको कंप्लीट चार हज़ार रुपये में पूरा कंप्लीट कोर्स हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। इसमें आपका PDF, guess paper, video class, mock test सभी कुछ इंक्लूड रहेगा, यानी कि पर पेपर के अनुसार थाउजेंड रुपये आपका चार्ज किया जाएगा और बाकी जो है डिस्काउंट हम कर देंगे, उसके लिए आप बेफिक्र रहें, ठीक है। तो कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, जो भी न्यू स्टूडेंट हैं वो कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो फॉर्म को किस प्रकार से भरना है, आपको डायरेक्ट वाले लिंक पे सेलेक्ट करके रखना है और यहाँ पे जाएं, सिलेक्ट करें। अगर आप मेल है तो श्री पे रखें, फीमेल है तो मिसेस पे कर दें। मान लीजिए आप मेल है, यहाँ पे अपना अभी देखिए कुछ एरर की प्रॉब्लम अगर इस प्रकार से आपको भी आती है तो कोई दिक्कत नहीं, इसको आप रिफ्रेश कर दें, फिर से फॉर्म ओपन कर लें। तो साइट में प्रॉब्लम हो जाती है कभी कभार, फिर से आप जाके ओपन करेंगे तो वो आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। अगर बार बार यही हो रहा है तो थोड़ी देर बाद आप ट्राई करें, कोई दिक्कत नहीं है। दिन में कोशिश किया करें, रात में ना किया करें। तो ठीक है, इस प्रकार से आप सेलेक्ट कर लें, अपने फादर का नाम डालें, मदर का नाम डालें और यहाँ पे जेंडर हो गया, डेट ऑफ बर्थ और सिंगल है कि मैरिड है, जो भी हो, कैटेगरी एस टी एस टी जो भी हो आपकी, सब यहाँ पे ऑप्शन इस प्रकार से आएंगे, आप उसको सेलेक्ट करते जाएं, ठीक है। हैंडीकैप्ड तो यस कर दें या नो कर दें, धर्म आपका हिंदू मुस्लिम जो भी हो वो आप डाल दें। बहुत सिंपल सा है, एक बार आपका परमानेंट एड्रेस डाल लें और एक बार जहाँ पे आप रहते हैं, अगर सेम है तो सेम पे यहाँ पे क्लिक कर दें, ठीक है। सिंपल सा प्रोसेस है। और एजुकेशनल में आ जाते हैं तो देखिए इसमें आपको कौन कौन कर सकता है, टेन प्लस टू मिनिमम होना चाहिए, ठीक है, मिनिमम टेन प्लस टू होना चाहिए। टेंथ पास वाले लोग नहीं कर पाएंगे। टेंथ प्लस आईटीआई अगर आपने किया हो तो आप कर सकते हैं, ठीक है। टेन प्लस अगर आईटीआई आपने किया हो तो कर सकते हैं, कोपा किया हो एनसीबीटी से कर सकते हैं, ग्रेजुएशन और हायर हो पॉलिटेक्निक हो तो आप इसको कर सकते हैं। और डॉक्यूमेंट क्या क्या लगते हैं मैं आपको बता दूं, कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगते हैं आपको, इसमें कोई डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना होता, कोई डॉक्यूमेंट सेंड नहीं करना होता है, ठीक है। तो आपको सिर्फ ये फॉर्म भरना है और यहाँ पे एक्सपीरियंस में आपको वन ईयर डाल देना, अगर आपकी एज नाइनटीन के ऊपर है तो वन ईयर डाल के, और ग्रेजुएशन है तो कोई एक्सपीरियंस नहीं लगेगा। ईयर ऑफ पासिंग डाल दें यहाँ पे वन डाल के, और फोटो अपलोड कर दें, सिग्नेचर अपलोड कर दें और अपना अंगूठा अपलोड कर दें उल्टे हाथ का, ठीक है, बाएं हाथ का, लेफ्ट लिखा लेफ्ट थंब का अपलोड कर देंगे, ठीक है। इसके बाद आप सबमिट कर देंगे यहाँ पे क्लिक करके। जैसे आप सबमिट कर देंगे आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिलता है, ये है रजिस्ट्रेशन फॉर्म, लेकिन आपको मिलता है एप्लीकेशन नंबर। उस एप्लीकेशन नंबर के बाद तीस दिन के अंदर या चालीस दिन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है।
Registration नंबर के बाद आपको क्या करना होता है, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, लेकिन एक बार मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ, जो बच्चे अभी भरना चाहते हैं वो भर सकते हैं। Registration नंबर मिलने के बाद आपको न्यू Registration के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे जाके अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड को क्रिएट करना है। यहाँ पे जाना है, आपको o level सेलेक्ट करना है। जो Registration नंबर आपको 30 दिन के बाद मिलेगा उसको यहाँ पे डालना है, अपना नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, कैप्चा कोड डालना है। नेक्स्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपसे पूछा जाएगा न्यू पासवर्ड, एक सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें कि आपका पेट नेम हो सकता है, आपका कॉलेज का नाम हो सकता है, आपका फेवरेट कलर हो सकता है। वो इसलिए होता है, मान लीजिए अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं और उसको फॉरगेट करना चाहते हैं तो अपने सिक्योरिटी क्वेश्चन से या ईमेल एड्रेस से आप उसको फॉरगेट कर सकते हैं, जिससे कि आप भूले ना। ठीक है, तो यहाँ से अपना पासवर्ड जब आप बना लेंगे तो आपको प्रोफाइल मिल जाएगी यहाँ पे लॉगिन करने के लिए। ऐसे कैंडिडेट पे आपको क्लिक करना है। तो अभी मैं एक प्रोफाइल आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, प्रोफाइल आपको कैसी दिखती है और पेपर लॉक करने का ऑप्शन कैसा आपको दिखेगा। तो यहाँ पे हम लॉगिन करते हैं। One one three five one sorry one three three five nine six two, ठीक है, ये ऐसे मान लीजिए आपको इसी प्रकार से मिल जाएगी कोई भी। उसके बाद अपना कैप्चा कोड डालें और पासवर्ड डालें तो प्रोफाइल लॉगिन हो गई हमारी। प्रोफाइल लॉगिन हो जाएगी। उसके बाद आपको कोर्स पे जाना है, my course पे जाना है और इस प्रकार से आप देख सकते हैं अपना कोर्स। इन्होंने देखिए अभी प्रोजेक्ट पेपर कुछ भी सब अप्लाई किया था, लेकिन अभी एग्जाम नहीं हो पाया, जो कि अब इनका एग्जाम होगा सब कुछ जनवरी में। तो यहाँ पे अप्लाई फॉर एग्जाम इस पर क्लिक करना होता है। अभी देखिए कोई एग्जाम नहीं होगा तो अभी आप पेपर लॉक करने के लिए ना जाए, ठीक है। तो अभी आपका फिलहाल तो एग्जाम लॉक नहीं होगा, ठीक है। तो बाकी जो डेट थी यहाँ पे देख सकते हैं पुरानी वाली पड़ी हुई है, तो इससे कोई मतलब नहीं। ये आपको प्रोफाइल मिल जाएगी, अपना प्रोफाइल यहाँ चेक करके पेपर आप लॉक कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही आपको करना होता है, डॉक्यूमेंट आपको भेजने नहीं होते, हाई इंटरमीडिएट के बेस पे आप कर सकते हैं, कोई डॉक्यूमेंट आपका लगता नहीं है इसमें, कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं लगता है। अगर आपकी एज 19 के ऊपर है, ग्रेजुएशन किया है, B A B S C B com किया है, तो आपको कुछ नहीं देना पड़ता, कोई डॉक्यूमेंट आपका नहीं लगता। सिंपल सा आपको फॉर्म भरना है ऐसे डायरेक्ट और तैयारी करनी है। हमारे साथ मैंने आपको दिखा दिया है। और पीडीएफ नोट देखिए हमारे पास अवेलेबल है। अभी रेट आपका जो है वो यही चल रहा है अभी न्यू वालों के लिए 1000 हमने इसमें फीस कर दी है। इसमें आपका मैंने गेस पेपर और आपका पीडीएफ नोट्स को भी ऐड कर दिया। तो जिसको भी परचेज करना है इस नंबर पे कांटेक्ट करें seven double zero seven six five nine four eight five पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यही थी स्टूडेंट आपके लिए महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको देना चाह रहा था कि जो भी बच्चे हैं और अभी उन्होंने एक या दो पेपर लॉक किया है तो आर फाइव वाले जो बच्चे हैं वो अगर चाहते हैं तो 30 और 4 को भी लॉक कर दें, जिसका जिससे कि आपका जनवरी में ही सारे पेपर आपके क्लियर हो जाएं। अगर आपके पास टाइम है तो बिल्कुल कर दें, जिससे कि ऑलरेडी आपका एक साल देखिए हो चुका है और डिले करेंगे तो आपका दो साल पूरा पूरा हो जाएगा, जुलाई आपका लग जाएगा। तो आप इस इससे अच्छा है कि आपके पास चार महीने का टाइम है, तैयारी कर लेने लग के हमारे साथ आपकी तैयारी करवा देंगे और आप आराम से पेपर निकाल सकते हैं। तो जो भी आपको नोट्स या guess paper, video class purchase करनी हो, आप मुझको व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर आपको मैंने दिया हुआ seven double zero seven six five nine four eight five, ठीक है। तो और कोई ज़्यादा डिटेल है नहीं, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। वीडियो क्लास और सारी वीडियोस यहाँ पे अवेलेबल है, प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं, जो कि डेमो वीडियो है, जो कि प्राइवेट वीडियो आपको परचेज करनी पड़ेगी। और नई क्लासेस अभी हम आपको और शुरू करने वाले हैं, लेटेस्ट वीडियो, न्यू वीडियो जो आपको और ज़्यादा एडवांस में आपको हेल्प करेंगे, ठीक है। तो सारी वीडियो यहाँ पे लगभग अवेलेबल है। तो और कोई जानकारी चाहिए तो स्टूडेंट आप कमेंट में मुझको बता सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।